आपका स्वागत है आई नजर डालते हैं एक बार हिटलाइन्स पर RTI के 15 साल 31 परिशा सुचना आयोगू में कोई प्रमुख नहीं 2 लाग सेधिक मामले लंबिद जाखन में फादर स्टेन स्वामी की गिरफतारी के खिलाव बढ़ते विरोध और सवालों के स्वर देश में 56 दिन बाद कोरना के 60,000 से काम नहीं मामले बिहार में भाजपा किस तरह नितीश को निप्ताने में लगी है बता रहे हैं और दिलिश सुवार को सुचना के अधिकार कानून के 15 साल पूरे होने पर एक फैक शीट से पता चला है कि वर्तमान में लगभग एक तीहाई सुचना आयोगों में उनके प्रमुक नहीं है और दो लाग से अधिक अपील और शिकायते लंबित हैं आयोगों के पास व्यापक अधिकार है या सरकारी अधिकारियों को सुचना प्रदान करने, पब्लिक इन्फोर्मेशन आफिसर को निउक्त करने, जाच का आदेश देने और अधिकारियों को दन्दित करने के लिए दबाव डाल सकता है सदर्क नागरिक संग्ठन दौरा प्रकाशर रिपोर्ट कार्ट के रंसावे बिन राश्ट्री आकलन से आर्टियाए का अनुभव बताता है कि आईसीयस का कामकाज आर्टियाए कानून के प्रभावी कायवन में एक बड़ी अर्चन है रिपोर्ट में पाया गया है कि 29 में से 9 आईसी वर्तमान में किसी प्रमुक के बिना काम कर रहे है यह केंडरी सुचन आयोग यानी CIC और उत्तरप्रदेश, राजिस्थान, गोवा, मनिपूर, तलंगना, जार्खन, त्रिप्रा और नागलेन के राजी सुचन आयोग है यह CIC 27 अगस 2020 से बिना किसी प्रमुक के काम कर रहे है इसके अलावा जार्खन और त्रिप्रा के SIC पूरी तरह से निश्क्रिय हैं क्योंकि पिछले आयुक्तो द्वारा कारयाले छोड़ने के बाद नए आयुक्तो की कोई नियुक्ती नहीं की गई है फादर स्टेन की गिरफतारी के विरोध का स्वर दिनों दिन व्यापक स्वरूप लेता जा रहा है विशेशकर प्रदेश के मुखिमंत्री हीमन सोरेन वा उनकी गड़बंदन सरकार में शामिल दलों की नेताव दोरा इस गिरफतारी का विरोध में किया जाने के बाद से सियासी आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी काफी सरगर्म हो चुका है हीमन सोरेन ने शनिवार को प्रेस वारता को संबोधित करते हुए का कि फादर स्टेन की गिरफतारी भाजपा का हिडन एजेंडा है क्योंकि जब जब भाजपा का कोई राजनितिक संकट मंडाता दिखाई देता है तो आधिवासी दलितों और उनके समत्रकों पर हमला शुरू हो जाता है तिराशे वर्षी अवरिद्ध फादर स्टेन जी को गिरफतार करव क्या संदेश देना जाती है उनकी गिरफतारी मामले में केने सरकार द्वार प्रदेश की सरकार को विश्वराश में नहीं लेने पर भी उन्होंने कड़ा एतराज जताया कॉंग्रेस प्रदेश वो सरकार के सिनियर मंद्री रामेशर उराओ ने मीडिया में जाई बयान में फादर स्टेन की गिरफतारी का विरोध करते हुए कहां कि यह गिरफतारी भाजपर सरकार के इशारे पर हुई है प्रदेश राज़त के प्रवक्ता ने फादर को मावादी होने के आरोप को भी निराधार बताया केंड्रिय स्वस्थ मंत्राले द्वारा आज 13 अक्तूबर सुबा आट बरिजार यांक्रों के अनुसार 24 गंटों में कॉर्णा के 55,342 नए मामले दर्ज किये गए है इसके अलावा कॉर्णा में से एक दिन में 706 मरीजों की मौत हुई है लेकिन अच्छी खबर यह सामने आई है कि पिछले 24 गंटों में कॉर्णा से पेडित 77,760 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और सक्री मामलों में 23,124 मामलों की कमी आई है देश भर में अब कॉर्णा के मामलों की कुल संक्या 71,75,880 हो गई है जिन में से अब तक 1,9,856 मरीजों की मौत हो चुकी है स्रास्तमंत्रा लाइकिताजा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में आज 41,41% की बढ़ोतरी के सार रिकवरी रेट 86,78% हो गया है यानि कुल मरीजों में से अब तक 62,27,295 मरीजों को ठीक किया जा चुका है 45,107 सैंपल की जाज की गई जिन में से 10,73,014 सैंपल की जाज बेते 24 घंटों में ही हुई है भाजपा बिहार में एंटी एंटी इंकम्बंसी के असलियत भाव चुकी है इससे वा अपना पिंट चुडाने में जुटी है वह हरचन्र कोशिश कर रहे है कि इसके निसाने पर सिर्फ नितीश कुमार रहे हैं वो नहीं इसके लिए वह तीन खास तरों पर काम कर रहे है क्या है उसकी रणीती और क्या है उसका मकसद बता रहे हैं वरिश्ट पत्रकार उर्मलेश आईए सुनते हो ने दोस्तो बिहार के चुनाओं को अगर हम देखें जो डिवलप्मेंट वहां हो रहे हैं जिस तरह की दलबंदियां सामने आ रही हैं उसमें बड़ा दिल्चस्त सूरतेहाल उसका उभर रहा है और वो ये है कि भारती जनता पार्टी एंटी इंकम्बेंसी वो जानती है भारती नितीश कुमार की अग्वाई वारी जनता दल्यू भाजपा सरकार के किलाब जबरदस्त एंटी इंकम्बेंसी है और ये कई कारों से है जिसके बारे में हम सब जानते हैं वहाँ पर बेहाली है वहाँ पर बेरुजगारी है कोर्णा महामारी है और कोर्णा महामारी पूरे लेकिन जो एक अफरा तफरी जो एक चिकितसा यानी स्वास्थवाओं खोर अभाव और वा में वह शायद ही देश के दूसरे किसी और हिस्से में दीखेगा हानाकि कमों बेस हर जगा हाल्続 seminarी लेकिन भिरे हैं यहां sud कि वहां तो जास परताल भी नहीं होती है वहां पर टेस्टिंग भी आम तोर पे जिस तरह से कई प्रदिशों में लागातार घूम घूम करके या लोगों को involved करके किया जा रहा था वहां टेस्टिंग भी ठीक से नहीं होती है तो ये जो हाल है उसकी वज़ा से बेहत ब्याली है लेकिन बीजेपी कर क्या रही है बीजेपी चाहती है कि anti-incumbency की पूरी की पूरी जो उसका जो निशाना है वो नितीश कुमार छेले नितीश कुमार निपते anti-incumbency से और बीजेपी anti-incumbency से यानि सरकार विरोधी जो एक भावना लोगों में है उससे वो बच जाए और इसके लिए वो तो अलग-अलग फार्मूले आजमा रही है उसने देखे अगर माना जाए तो लालू प्रशाद यादों को वो पहले ही निपडा चुकी है वो जेल में है और उनकी जो पार्टी है उसकी इस्थिती बहुत अच्छी इसलिए नहीं कही जाएगी कि सांगठिनिक तोर पे एक पार्टी के पास जो इस्ट्रक्चर होता है ज लेकिन एक बात तो बिल्कुल सच है कि उनके पास राजनी की कौशल और अनुभाव का अभाव है जो उनके पिता के पास था तो कुल मिलाकर वीजेपी ये समझ सकती है कि उसने लालू प्रशाद को तो निपटा दिया लेकिन अब बारी नितीश कुमार की है तो ऐसा लगत हैं लेकिन सभी की जुवान पर हैं गली-गली नुकर-णुकर हर चवराहे पर भी आरके सभी समझ रहे हैं कि जो जो चिरात पासवान हैं वो किसके इशारे पर ये कर रहे हैं क्यों नहीं वो एंडिये के पार्टनर वहां बन रहे हैं जब कि सरकार में वो दिल्ली की सरकार म वो बकायदे कैबिनेट मंत्री रहे हैं हो सकता है कि भविश्य में जल्दी ही कोई और भी कैबिनेट मंत्री बने उस पार्टी से लेकिन रामविलास पासवान जी के निधन के बाद जो एक बहुती दुर्भागेपून घटना है विहार के लिए पासवान परिवार के लिए और पार्टी के लिए भी उनकी वो उसके बाद भारती जनता पार्टी की पोरी कोशिश है कि जो पासवान जी के औसामईक निधन से जो एक स्थिती बनी है उसका पूरा फायदा बीजेपी को मिले और फिर चिराग पासवान को भी थोड़ा मिले तो चिराग पासवान के जरिये नितीश कुमार को जितनी च्छत ही पहुचा सकती है बीजेपी इस चुनाव में एलाइंस में होते हुए भी अधुत दिल्चस्क ये नजारा है उसमें चिराग पासवान को उतना ही उठाना चाहेगी जितना वो नितीश कुमार को गिराना चाहेगी और इसके लिए सारे बंदोबस्त कर रही है तो कुल मिलाकर जो पिहार की तस्वीर है उसमें ये पालू बहुत महत्पुन हो गया है कि चिराग को सामने लाओ चिराग को अपन में वो सरकार चलाए बले ही उसने एनाउस कर दिया हो अपनी प्रेस कांफरेंस में कि इस बार भी निवीश कुमार ही उसके नेता होंगे लेकिन सच यह है कि भारती जंतापार्टी विहार में अपनी सरकार चाहती है अपनी अगवाई वाली सरकार चाहती है और वो विहार को भास्पा प्रदेश बनाना चाहती है उत्तर प्रदेश बन चुका है बहुत सारे प्रदेशों में पहले ही वो मवजूद है कई जगह चुनाव हारी थी कुछ एक जगह लेकिन वहां भी उसकी सरकार बन गई मद्रदेश उसमें एक है तो इस समय उसके लिए बिहार पर काबि लोग उसका करना चाहे बीजेपी के लिए एक बड़ी दिल्चस्प बात ये सामने आई है कि नितीश कुमार की पार्टी में काफी ऐसे लोग हैं जो भारती जंता प्राटी के प्रतिक काफी मुलायम हैं तो ऐसे में अगर चुनाव में नितीश कुमार की पार्टी नंबर बार को compromise करना पड़ेगा कोई और भी कल्प नहीं होगा और चिराग पासवान को अगर दो दर्जन के आसबास सीटें जो कल्कुलेट कर रहे हैं लोग कि अगर उनको आ जाती हैं एक बार उनकी पार्टी को 28 सीटें आई थी तो वैसी स्थिती में चिराग पासवान एक बड़ ally हो सकते हैं और वो deputy chief minister तक जैसा पद उनको आफर किया जा सकता है तो ऐसी स्थिती में भारती जनता पार्टी ये महच संजोग नहीं है कि RSS और BJP से जुड़े लोग LJP यानि चिराग पासवान की पार्टी में इस बार चनाव लड़ रहे हैं और कईों के नाम डिक्लेयर हो चुके हैं कुछ के बाकी हैं अब नड़ा जी कह रहे हैं कि नहीं जो 12 अक्टूबर तक लोग वापस BJP में नहीं लोटेंगे उनको आप पार्टी से निकाल देंगे क्या फर्क पड़ता है आप पार्टी से निकाल लिए फिर पार्टी में लोग चले आएंगे जारकंड में भी एकाज चीजें थी एक घटना क्रम ऐसे हैं जो देखे जा रहे हैं तो दोस्तों इसके अलावा एक और बड़ी दल्चस बात हो रही है जिस पर कम चर्चा है इस समय बिहार में पांच मोर्चे हैं पांच मोर्चे एक तो आर्जडी कॉंग्रेस और लेफ्ट पार्ट पी है और देविंद्र यादो की पार्टी है जो पहले एक जमाने में समाजबादी पार्टी में थे इसके पहले आर्ज जन्ता पार्टी में थे तो ये जो पार्टियां है ये मिल करके एक मोर्चा बराई है और मज़े की बात यह है कि इसके आलावा एक चोथा मोर्चा चाहे कि उनकी विमात्वाकान चाहे कि उनके लोग बिहार में चुनाव रड़ें तो ये जो मोर्चे बंदियां हैं बिहार की राजरीत को अच्छी तरह समझने वाले लोग कह रहे हैं और उनका ये जो आकलन है निराधार नहीं है कि ये जो मोर्चे बंदियां है कुल मिलाकर BJP को फायदा पहुचाने के लिए है Newsclick की Delhi Roundup में बस इतना ही इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं Newsclick की वेबसाइट पर हमें फॉलो कीजिए Twitter, Facebook, Instagram पर और सब्सक्राइब कीजिए YouTube पर देखते रही Newsclick धन्यवाद